Russia Ukraine crisis जिस तरीके से चल रहा है, यहाँ पे यूएसए और जो वेस्ट यूरोपियन कंट्रीज़ हैं पूरा अपना प्रयास कर रहे हैं कि russia को प्रेशराइज़ किया जाए कि वो अपनी ये जो वॉर है इसे ख़त्म करे और बातचीत के जरिए पूरी समस्या का हल करे। तो यहाँ पे ऑलरेडी russia के ऊपर काफ़ी सारे economicsanctions लगाए जा चुके हैं और यहाँ पे जो एक और बड़ा स्टेप लिया जा रहा है वो है यूएसए की तरफ से। यूएसए यहाँ पे कह रहा है कि हम जो Most Favored Nation का जो स्टेटस है, Most Favored Nation का जो स्टेटस है russia को जो हमने दिया हुआ है, इसको हम स्ट्रिप करेंगे, इसको हम हटाने वाले हैं। तो इसी पूरे इशू को लेके यहाँ पे चर्चा करेंगे कि ये Most Favored Nation Status क्या होता है और किस तरह के अंदर इसके अंदर प्रोविज़न है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और इसका वाकई में russia के ऊपर जो सैंक्शंस हैं उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी इतने सारे सैंक्शन लगे हुए हैं, इस मूव का क्या यहाँ पे प्रभाव पड़ने वाला है। ऑलरेडी russia जो है one of the most sanction जो कंट्री है, यहाँ पे अगर आप देखते हैं नंबर ऑफ सैंक्शन जितने लगे हुए हैं तो 2000 फरवरी 2022 के बाद में, मतलब यूक्रेन का ये जो इशू चल रहा है इसके बाद आप देखेंगे तो नंबर ऑफ सैंक्शन सबसे ज़्यादा russia पे हो गए हैं, पहले ईरान और सीरिया पे हुआ करते थे। पूरे इशू को डिटेल में देखते हैं। मेरा नाम है Rahul Bhardwaj और ये टेलीग्राम चैनल है, इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। PDF of the session will be available here. इसके अलावा pathfinder को सब्सक्राइब करना ना भूलें इसी तरह के करंट अफेयर रिलेटेड अपडेट्स के लिए। जो भी बच्चे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं 2023 या 24 के लिए, उनके लिए बहुत अच्छा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है। Unacademy की तरफ से आपको optional subject free of cost available कराए जा रहे हैं। तो अगर आप जीएस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, एक साल या उससे ऊपर का कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं, चाहे वो प्लस है या आइकॉनिक है, उतने ही टाइम का आपको optional subject free of cost available कराया जाएगा। ये ऑफर आज आपका एंड हो रहा है 12 मार्च को। Use the code R B live to get these maximum discounts and personalised guidance. किसी भी क्वेरी के रिगार्डिंग आप इस नंबर पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। देखिए, Most Favored Nation को समझने से पहले wto के बारे में कुछ बेसिक जानकारी रखते हैं। wto जो है इसे एस्टेब्लिश किया गया 1995 में और इसका जो प्रीकर्सर है वो था GATT, general agreement on trade and tariff. तो यहाँ पे wto का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव क्या है, जैसे क्रिकेट के अंदर एम्पायर काम करता है, ओके, फेयर प्ले इंश्योर करता है, तो उसी तरह से इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार है देशों के बीच में, वहाँ पे ये इंश्योर करेगा कि कोई भी एक दूसरे के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो, ओके, फेयर ट्रेड इंश्योर हो, ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार बढ़े। और गाट पहले से ही काम कर रहा था, लेकिन गाट के अंदर क्या थे, केवल गुड्स इंक्लूड थे, है ना, सर्विसेज इंक्लूड नहीं थी, IPR, intellectual property rights, patent वगैरह, ये सब चीज़ें इंक्लूड नहीं थी। तो इनका इंपॉर्टेंस बढ़ता गया और फाइनली गाट को एक तरह से अपग्रेड किया गया और उसको wto नाम दिया गया 1995 में। अभी यहाँ पे WTO goods, services, IPR सब में डील करता है और ये प्रयास करता है कि देशों के बीच में जो है व्यापार बढ़े और जो भी ट्रेड बैरियर्स हैं, चाहे कोई भी टैरिफ के रूप में हो, टैक्स वगैरह लग रहे हैं या कोटा वगैरह हो, इन सबको रिमूव किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स यहाँ पे हो। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा जो हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड है। 164 मेंबर्स हैं जो कि लगभग 97 टू 98% जो वर्ल्ड ट्रेड है उसको रिप्रेजेंट करते हैं।
यहाँ पे सबसे लेटेस्ट मेंबर अफगानिस्तान है जिसने 2016 में ज्वाइन किया है। wto के मेंबर के लिए ज़रूरी नहीं है कोई कंट्री जो है सॉवरन हो। ओके, तो हम देखते हैं कि हांगकांग है, ताइवान है, इस तरह के भी यहाँ पे इंक्लूड हैं, क्योंकि एक कमर्शियल वो उसके जो कमर्शियल रिलेशन है उसमें उसको ऑटोनॉमी होनी चाहिए। तो जो कस्टम टेरिटरी है जैसे यूरोपियन यूनियन है, ये भी मेंबर है। इसके अलावा यहाँ पे वोटिंग राइट जो है वन कंट्री वन वोट का सिस्टम है, तो ये आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की तरह नहीं है जहाँ पे यूएसए या जो कुछ ऐसे देश हैं उनको बहुत ज़्यादा वोटिंग शेयर मिला हुआ है। तो यहाँ पे वन कंट्री वन वोट रहेगा। इसके अलावा वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट ये हमेशा जारी करता है। अब wto के जो मेजर पिलर्स हैं उसमें से most favoured nation one of the major pillar यहाँ पे है। Most Favored Nation के अंदर क्या होता है, इसे मेंशन किया गया आर्टिकल वन ऑफ गाट के अंदर 94 के अंदर, और यहाँ पे ये कहा गया कि जितने भी wto के मेंबर्स हैं वो एक दूसरे को आ, ये स्टेटस देंगे, MFN most favoured nation का स्टेटस देंगे। तो इसमें क्या होगा, मान लीजिए इंडिया है, अगर इंडिया किसी भी एक देश को कोई भी मान लीजिए उसका कोई प्रोडक्ट है उस पर टैक्स या टैरिफ जो है कम कर देता है ना, उसको कोई रियायत दे रहा है, यहाँ पे कोई छूट दे रहा है, तो जि, जिन कंट्रीज़ को इंडिया ने mfn status दे रखा है ऑटोमेटिकली वो बेनिफिट सबके पास चले जाएंगे। इसे ऐसा समझते हैं, मान लीजिए एक क्लास है, सिक्सटी स्टूडेंट्स वहाँ पे है, तो वहाँ पे बच्चे टिफ़िन लेके आते हैं और क्लास में ये रूल बना दिया जाता है कि जो भी बच्चा अगर टिफ़िन बांट के खाएगा, किसी को भी खिला रहा है, चाहे उसका क्लोज फ्रेंड ही ना हो, तो फिर उसको जितने भी बच्चे हैं क्लास में सबको वो देना होगा, है ना, अपना टिफ़िन सबसे शेयर करना होगा। ये एक रूल यहाँ पे बना दिया। तो कुछ इसी तरह से Most Favored Nation आपका वर्क करता है। ये क्या है, नॉन डिस्क्रिमिनेटरी ट्रेड पॉलिसी है। मतलब कोई भी देश अगर किसी दूसरे देश को बेनिफिट दे रहा है तो ऑटोमेटिकली वो सारे बेनिफिट दूसरे देशों को ट्रांसफ़र हो जाते हैं जिनको Most Favored Nation का दर्जा मिला हुआ है। मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के अंदर अगर आप किसी एक देश को कोई बेनिफिट देते हैं तो उसके लिए किसी दूसरे देश के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता। This is the overall idea here. तो एक तरह का लेवल ऑफ ट्रीटमेंट ये दर्शाता है Most Favored Nation, और wto का एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलर यहाँ पे है। जितने भी wto members हैं सबने एक दूसरे को mfn status दिया हुआ है। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे US ने जो है ये स्टेटस क्यूबा और नॉर्थ कोरिया को डिनाई किया हुआ है। तो क्यूबा और नॉर्थ कोरिया को ये स्टेटस नहीं है यूएसए की तरफ से ऑलरेडी, और अब russia को इनकी कैटेगरी में रखा जा रहा है, जैसा आप देख पा रहे हैं। इसी MFN most favoured nation status को परमानेंट नॉर्मल ट्रेड स्टेटस भी कहा जाता है यूएसए के अंदर, दोनों सेम ही चीज़ है। जहाँ तक हम mfn status की बात करें तो इंडिया ने भी ये पुलवामा अटैक के बाद ये जो Most Favored Nation Status है इसको रिवॉक कर दिया था। पाकिस्तान ने तो इंडिया को पहले ही नहीं दे रखा था Most Favored Nation का, लेकिन इंडिया ने पाकिस्तान को ये दिया हुआ था स्टेटस, लेकिन पुलवामा अटैक के बाद में इंडिया ने भी इसको रिवॉक कर दिया था। जहाँ तक इस पूरे इशू की बात करें कि अगर अमेरिका की तरफ से Most Favored Nation Status अगर रिवोक कर दिया जाता है, जैसा अमेरिका यहाँ कह रहा है कि हम करेंगे, तो इससे क्या प्रभाव पड़ेगा russia के ऊपर। देखिए, russia के ऊपर प्रभाव यही पड़ेगा कि russia के जो भी एक्सपोर्ट हैं इन कंट्रीज़ के अंदर, मान लीजिए russia का कोई भी प्रोडक्ट यूएसए के अंदर जा रहा है, तो अब क्या होगा उसके ऊपर मान लीजिए कोई भी ड्यूटी टैरिफ लगता था, इंपोर्ट ड्यूटी अगर पंद्रह परसेंट लग रही है तो अब यूएसए क्या कर सकता है, वो ड्यूटी इंक्रीज कर सकता है। लेट अस से फोर्टी फाइव परसेंट कर दिया जाएगा, सिक्सटी परसेंट कर दिया जाएगा, दिस इज़ द थिंग. तो इंपोर्ट टैरिफ यहाँ पे इंक्रीज होंगे, दैट इज़ फॉर श्योर। तो जितने भी रशियन गुड्स हैं उनकी एंट्री मुश्किल हो जाएगी, ठीक है, russia के एक्सपोर्ट्स पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा। इसी तरह के स्टेटस का प्रयास यहाँ पे यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज़ भी कर रहे हैं। वो भी कह रहे हैं कि अगर हम ये स्टेटस हटा देते हैं तो डेफिनेटली इससे russia के जो इम्पोर्ट हैं वो काफ़ी एक्सपोर्ट जो है बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे। ऑलरेडी यूरोपियन यूनियन ने सेवेंटी परसेंट जो है अपने इंपोर्ट को बैन किया हुआ है। अगर हम मेजर मेजर देखें तो केवल फ्यूल रिलेटेड सप्लाईज हैं वो अभी चालू हैं। लेकिन इससे कितना फ़र्क पड़ेगा, जानकार यहाँ पे एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि इससे कोई मेजर इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है, specially in comparison to all the economic sanctions which have already placed on the Russia. Russia पे अगर हम देखते हैं तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सैंक्शंस, इकोनॉमिक सैंक्शन लगाए जा चुके हैं। russia का जो सेंट्रल बैंक है उसके असेट्स सीज किए जा चुके हैं, तो अपना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में जो डॉलर है उनको यूज़ नहीं कर सकता। इसके अलावा स्विफ्ट से उसके काफ़ी सारे बैंकों को हटा दिया है, तो इंटरनेशनल लेवल पर पेमेंट की इशूज़ हैं, ओके, और russia जो है one of the most sanction country यहाँ पे बन चुका है। तो ऑलरेडी इतने स्ट्रॉन्ग सैंक्शंस यहाँ पे हैं, उसके कंपैरिजन में Most Favored Nation का जो स्टेटस को हटाना ये एक तरह का क्या है, सिंबॉलिक जेस्चर है। जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो यही कह रहे हैं कि इसका ज़्यादा जो असर है वो सिंबॉलिक है, इससे इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इतना असर नहीं पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी इकोनॉमी को नुकसान पहुँचाने वाले सैंक्शंस पहले ही यहाँ पे वेस्टर्न कंट्री के द्वारा लगाए जा चुके हैं। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जो कंट्रीज़ मेंबर नहीं हैं, wto के जो मेंबर्स नहीं हैं, जैसे हम देखते हैं ईरान है, नॉर्थ कोरिया, सीरिया और बेलारूस, ये मेंबर्स नहीं है। तो जो मेंबर नहीं है वो कैसे भी अपना मैनेज कर सकता है, उसके ऊपर ये mfn status जो है ये लागू नहीं होगा, क्योंकि आप wto के मेंबर नहीं है और mfn status जो है केवल wto मेंबर्स पे ही लागू होता है। ये उसी तरह से है कि आप उस क्लास का पार्ट नहीं है, केवल उस क्लास के ऊपर ही वो रूल लागू होंगे। जहाँ तक हम एक्सेप्शंस की बात करें तो जो क्लास वाला हमने एग्जांपल लिया था कि क्लास में ये रूल बना दिया गया कि एक बच्चा अगर किसी भी अपने फ्रेंड से भी टिफ़िन शेयर कर रहा है तो उसको पूरी क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबसे शेयर करना पड़ेगा। अब मान लीजिए यहाँ पे एक एक्सेप्शन टीचर बना देते हैं, वो कहते हैं कि अगर आपका कोई ग्रुप है छोटा, मान लीजिए आपका चार पांच लोगों का ग्रुप है, तो आप अपने ग्रुप में शेयर कर सकते हो, फिर आपको और लोगों के साथ शेयर करने की ज़रूरत नहीं है, केवल आप अपना जो टिफ़िन है, खाना है उसे अपने ग्रुप में शेयर कर लीजिए। तो इसी तरह के एक्सेप्शंस जो हैं wto यहाँ पे देता है। किस फॉर्म में? wto कह रहा है कि अगर आपका कोई फ्री ट्रेड एरिया है, रीजनल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट अगर कोई है, जैसे ये जो है यूएसए मैक्सिको कनाडा एग्रीमेंट, ये क्या है, इन देशों के बीच में, तीनों देशों के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। तो यहाँ पे ये देश क्या करेंगे, एक दूसरे को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट देंगे कि हम है ना ये जो टैक्स है इसको रिड्यूस कर देते हैं। अब Most Favored Nation के हिसाब से तो यही होना चाहिए स्टेटस के हिसाब से कि अगर आपने यहाँ पे रिड्यूस किया है तो सभी को बेनिफिट मिलेगा, लेकिन इसका एक्सेप्शन क्या है, जो भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है ये इसका एक्सेप्शन है। इसी तरह से कस्टम यूनियन जैसे यूरोपियन यूनियन हो गया, ये भी इसका एक्सेप्शन है। इसके अलावा डेवलपिंग कंट्रीज को कुछ फेवरेबल ट्रीटमेंट दिए जाते हैं, वो भी इसके एक्सेप्शन में आएंगे, जिसको लास्ट में हम देखेंगे एक बार। जीएसपी रिलेटेड चीज़ें होती है, जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस। तो डेवलपिंग कंट्री को अगर कोई प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दे रहे हो, ये सब चीज़ें क्या है, एक्सेप्शन के अंदर आएंगी।
और यहाँ पे, अ, यहीं पे एक सबसे बड़ा इसका ड्रॉबैक भी आ जाता है, क्योंकि जिस तरीके से हम देख रहे हैं फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है बढ़ते जा रहे हैं, रीजनल ट्रेड ब्लॉक्स बढ़ते जा रहे हैं। ओके, तो जब, अ, आपस में लोगों ने इस तरह से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के रिगार्डिंग, अ, ये अपना पैक्ट कर लिया है, तो फिर Most Favored Nation का जो, अ, रेलेवेंस है वो ख़त्म होता जा रहा है, क्योंकि देश आपस में, आपस में इस तरह से एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं और फेवरेबल ट्रीटमेंट एक दूसरे को दे रहे हैं, तो फिर Most Favored Nation का जो रेलेवेंस है वो इतना नहीं रहेगा। इसके अलावा एक और रिस्क फैक्टर यहाँ पे है, अ, कि जिस तरह से यूनिलेटरल सैंक्शन लगाए जा रहे हैं, जिस तरह से चाइना बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। चाइना क्या करता है, खुद ही इसने इंक्वायरी की और खुद ही कहा कि हमारे, अ, ये जो है अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस की जा रही है, जैसे ऑस्ट्रेलिया का केस है, तो ऑस्ट्रेलिया पे कह दिया कि अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस आप कर रहे हो, इसलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, आप पे सैंक्शंस लगाते हैं। क्योंकि wto कंट्रीज़ को, मेंबर्स को ये पावर देता है कि आप अपनी इन्वेस्टिगेशन के आधार पे कुछ सैंक्शन लगा सकते हो अगर कोई अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस है तो। तो इस तरह से ये यूनिलेटरल सैंक्शन भी mfn status जो है इसके रेलेवेंस को कम कर रहे हैं। और सबसे बड़ा जो इशू है वो है wto की इनइफेक्टिव एनफोर्समेंट मैकेनिज्म। कोई एनफोर्समेंट मैकेनिज्म नहीं है कि अगर किसी ने mfn status को वायलेट किया है तो उसके अगेंस्ट में क्या एक्शन होगा, क्या पनिशमेंट होगा, ये सबसे बड़ा इशू है। तो मेजर तीन पिलर जो हम बात कर रहे थे उसमें Most Favored Nation हमने देखा। नेशनल ट्रीटमेंट क्या होगा, एक बार आपका प्रोडक्ट आपकी टेरिटरी में एंटर हो गया, मान लीजिए यूएसए का कोई प्रोडक्ट है इंडिया में आ गया, तो फिर उसके साथ कोई पक्षपात नहीं होगा, उसको नेशनल प्रोडक्ट की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। और जो थर्ड है ये है डिफरेंशियल ट्रीटमेंट या special treatment to developing countries. तो ये एक्सेप्शन के रूप में था Most Favored Nation के, अभी हमने देखा था। तो ये जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस के अंडर में आता है। मान लीजिए यूएसए और केन्या यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं, तो केन्या कहेगा आप तो डेवलप्ड नेशन है, वर्ल्ड पावर हो, हम और आप इक्वल कैसे हो गए ट्रेड में। तो US यहाँ पे कहेगा हम आपको कुछ, अ, बेनिफिट दे देते हैं ना, अ, कुछ यहाँ पे, अ, रिलैक्सेशन दे देते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी दे देते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आती हैं। तो this is all. Most favoured nation के अंदर जो एनफोर्समेंट है एक बहुत बड़ा इशू है, इसलिए इस, अ, Most Favored Nation status इसका रेलेवेंस भी कम हो रहा है। लेकिन ये एनफोर्समेंट वाली जो इशू है ये पूरे वर्ल्ड में ही हम देख रहे हैं, जिस तरह के जियो पॉलिटिकल लेवल पे चेंजेस हो रहे हैं, हम देख रहे हैं कि पूरे ग्लोबल लेवल पे कोई एक ऐसा इफेक्टिव मैकेनिज्म या इंस्टीट्यूशन नहीं है जो ग्लोबल रूल्स को क्या करे, एनफोर्स करे। यूएन सिस्टम है या यूएनएससी है तो ये पूरी तरह से डिफंक्ट है, वर्ल्ड वॉर टू के रियलिटीज़ पे बेस्ड है और आज की रियलिटीज़ में रात दिन का फ़र्क है। तो we need to, uh, okay reform this kind of institution ताकि ग्लोबल लेवल पे एक ऑर्डर हमारे सामने आए। तो इसी के साथ रैपअप करते हैं सेशन को। पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे सेशंस यहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हैं। Unacademy स्टोर आज ओपन हुए हैं और ओल्ड राजेंद्र नगर में जाके आप यहाँ पे डेफिनेटली Unacademy प्रोडक्ट्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। इसके अलावा 27 मार्च को Unacademy की तरफ से नेशनल स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट किया जा रहा है, यहाँ पे भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Unacademy से आप अपनी पूरी प्रिपरेशन के लिए जुड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शनल की प्रिपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। इसकी लास्ट डेट आज है। तो जो भी एक साल का सब्सक्रिप्शन है उसकी फ़ीस आती है आपकी 46,000। ओके।
सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके दिए गए हैं, अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्लान चूज कर सकते हैं। Put the code R B live to get maximum discount and personalise guidance. Similarly you can go for Iconic, या आइकॉनिक की फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे है। आपको पर्सनल कोच और लाइव मेंटरशिप के बेनिफिट यहाँ मिलते हैं। इसके अलावा केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हैं, ये केवल ऑप्शनल की फीस है। Zero percent E M I option is also there. नए बैचेज आपके सोलह मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं, इसके लिए भी आप जा सकते हैं। This is all for today. Don't forget to like, share, subscribe. All the best. Have a great day.